Reasoning का जो हमने एक स्पेशल बैच चलाया है, आज उसका सेकंड डे है, जिसमें हमने आपको 50 वीडियोस में टोटल Reasoning खत्म कराने का वादा किया है। इसमें जो आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं वो रैंकिंग वाले क्वेश्चंस हैं। उनमें से जो सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाले क्वेश्चन हैं सिर्फ उनको इंक्लूड किया है। मैं अमित स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल MATHS AWARE पे। स्टार्ट करते हैं आज का अपना वीडियो इस क्वेश्चन के साथ। किसी भी छोर से शुरू करने पर यदि किसी पंक्ति में आपका नंबर ग्यारहवां है तो यह बताइए कि पंक्ति में कुल कितने व्यक्ति हैं। इसमें आपको कोई भी ऐसे बताएगा कि ये फॉर्मूला लगाओ वो फॉर्मूला लगाओ, तो मैं आपको समझा देता हूं कि आपको इसमें कोई फॉर्मूला नहीं लगाना है। आपका नंबर ग्यारहवां है, अगर मैं इधर से गिनूं तो भी ग्यारहवां है, इधर से गिनूं तो भी ग्यारहवां है, और ग्यारहवां नंबर तब आता है जब हमारे इधर दस व्यक्ति होते हैं और इधर भी हमारे दस व्यक्ति होंगे तभी मेरा ग्यारहवां नंबर होगा। दस इधर हैं, दस इधर हैं और यहाँ आप खुद बैठे हैं, तो दस और दस बीस और आप खुद टोटल इक्कीस व्यक्ति यहाँ बैठे हैं। तो इस भी इस क्वेश्चन के अंदर आप ये देखें कि कोई फॉर्मूला यूज़ नहीं करना है, आपको सिंपल लॉजिक लगाना है जो आप अपनी रियल लाइफ में लगाते हैं। वैसे जब इसमें आपको फॉर्मूला लगाना है या ट्रिक याद करनी है तो इसके लिए सबसे आसान जो ट्रिक होती है वो ये होती है कि इस संख्या का डबल करना है, ग्यारह दूनी बाईस। अब इस बाईस में आप दो बार काउंट हो चुके हैं क्योंकि ग्यारहवां नंबर आपका है, आपने डबल किया तो उसमें आप दो जगह बैठ गए, तो इससे हमेशा एक कम करना है, तो इक्कीस व्यक्ति हैं। ये इसकी ट्रिक होती है। और वैसे जनरली आप इसको करना चाहेंगे तो ऐसे करेंगे। ये आपका एक जनरल थिंकिंग है जो आपकी सोच है, जैसे आप रियल लाइफ में सोचते हैं। जबकि यहाँ हमने यूज किया है फॉर्मूला ट्रिक, जिसको हम कहते हैं Reasoning और मैथ्स की लैंग्वेज में। तो आप जैसे चाहें वैसे कर सकते हैं। इसका आंसर आ गया इक्कीस। उस पंक्ति में टोटल इक्कीस व्यक्ति बैठे हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। राहुल का अपनी कक्षा में ऊपर से नौवां तथा नीचे से अड़तीसवां स्थान है, तो कक्षा में कुल कितने छात्र हैं? ऊपर से नौवां स्थान है, तो वही ट्रिक, वही जनरल थिंकिंग जो आप अपनी लाइफ में यूज करते हुए आए हैं उसको यहां लगाना है। आपका यहां नौवां स्थान जब होगा जब यहां आठ व्यक्ति बैठे होंगे, और इधर से आपका अड़तीसवां स्थान जब होगा जब आप यहां सैंतीस व्यक्ति बैठे होंगे। आठ इधर बैठे हैं, सैंतीस इधर, पैंतालीस, और एक आप खुद हो गए जो बीच में यहाँ बैठे हैं, तो हो गया छियालीस। तो टोटल छियालीस व्यक्ति यहाँ पर बैठे हुए हैं।
ऐसे आप करेंगे तो बहुत आसानी से आप इसे कर पाएंगे, कोई फॉर्मूला यूज नहीं करना है। लेकिन फिर भी किसी को ट्रिक चाहिए तो इसकी ट्रिक होती कि टोटल व्यक्ति बराबर लेफ्ट प्लस राइट माइनस एक। लेफ्ट से आपका स्थान क्या है, राइट से आपका स्थान क्या है, उसमें से एक माइनस करना है। यहाँ लेफ्ट राइट की जगह ऊपर नीचे दिया है तो यहाँ ऊपर से आपका स्थान क्या है, नीचे से आपका स्थान क्या है, माइनस एक, उससे आता है टोटल। तो टोटल इक्वल्स टू नौ प्लस अड़तीस माइनस एक, तो सैंतालीस माइनस एक इज इक्वल्स टू छियालीस। तो टोटल छियालीस व्यक्ति हैं। लेकिन आप यहाँ देखें जो हमने अपने जनरल थिंकिंग की है, बिना कोई पढ़े, बिना कोई लिखे, बिना कोई ट्रिक यूज किए भी तो ये क्वेश्चन हो सकता है ना। तो आप लोग ऐसे करें, मैं तो आपको सजेस्ट करूंगा कि ट्रिक यूज ना ही करें, क्योंकि उसने कहा कि मैं ऊपर से आपको काउंट करूं तो नौवां स्थान है, तो इसका मतलब आठ इधर बैठे हैं, और इधर से काउंट करता हूं तो अड़तीसवें नंबर पे आप बैठे हैं, तो सैंतीस व्यक्ति इधर बैठे हुए हैं मेरे से अलग इसमें, तो सैंतीस और आठ पैंतालीस तो हमारे से अलग ही हो गए ना, उस व्यक्ति से अलग हो गए, तो पैंतालीस तो अलग ही है, एक व्यक्ति वो होगा। अब नीचे से भी काउंट करो या ऊपर से, उसे काउंट तो एक बार ही करना पड़ेगा, दो बार आप काउंट नहीं कर सकते, इसलिए सिर्फ एक ही ऐड होगा, दो ऐड नहीं होता है। और फॉर्मूले में भी यहाँ इसीलिए एक माइनस होता है क्योंकि वो दो बार काउंट कर लिया जाता है। तो आप बिना ट्रिक के इसको ऐसे कर सकते हैं। शीला का बाएं से वही स्थान है जो दाएं से है। यदि पंक्ति में कुल तिरपन छात्रों तो उसका बाएं से स्थान क्या होगा? मतलब टोटल तिरपन छात्र हैं तो उसका बाएं से या दाएं से क्या स्थान होने वाला है? तो जितने व्यक्ति इधर बैठे हैं उतने ही व्यक्ति इधर बैठे हैं और वो बीच में खुद बैठी है। तो एक अगर इसमें से निकाल देता हूं तो बावन बचते हैं, उन बावन में से छब्बीस इधर बैठे होंगे और छब्बीस इधर बैठे होंगे, तो इसका मतलब इधर से काउंट कर लो या इधर से, तो वो सत्ताईसवें नंबर पर ही बैठी है। तो ऐसे आप इसको कर सकते हैं, बिना किसी फॉर्मूले के यूज किए हुए भी आप इसको कर सकते हैं। अगर आपको ट्रिक यूज करनी है तो ट्रिक होता है कि जब आपका दोनों तरफ से स्थान बराबर होता है और उसमें टोटल छात्र दिया होता है तो टोटल प्लस वन बाई दो करते हैं तो आपका दाएं या बाएं दोनों तरफ से आपका स्थान आ जाता है। तो तिरपन प्लस एक बाई दो जो कि हो गया चौवन बाई दो बराबर सत्ताईस। तो मैं आपको बिल्कुल सजेस्ट नहीं करूंगा कि आप फॉर्मूले पे जाएं, ये ट्रिक भी आसान है, कोई दिक्कत नहीं है, एक सेकंड में इससे भी आंसर आता है। बट जनरली जो हम कर सकते हैं वो सबसे बढ़िया होता है क्योंकि उसमें हमें किसी सहारे की ज़रूरत नहीं होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
सचिन कपिल से लंबा है। अब इसमें आपको ग्राफ बनाना पड़ेगा according to their height, income, ranking, marks, जिस चीज़ की भी बात करेगा उसके अकॉर्डिंग आप उनकी रैंकिंग बनाएंगे। रैंकिंग बनाना है तो ऊपर नीचे उनको लिखना पड़ेगा। तो सबसे पहले जहां से स्टार्ट होता है उसी का नाम लिखेंगे और उसके अकॉर्डिंग काम करेंगे। उसने कहा सचिन कपिल से लंबा है, तो हम सचिन को यहाँ लिख लेते हैं और वो कपिल से लंबा है तो इनके बीच में थोड़ा गैप रखिएगा, क्योंकि इनके बीच में हो सकता है कोई और व्यक्ति भी आ जाए कि वो कपिल से लंबा हो लेकिन सचिन से छोटा हो, तो उसको इनके बीच में लिखना पड़ेगा। तो थोड़ा गैप करके आप लिखेंगे जब भी इनको लिखना होगा। अमर प्रभात से लंबा है। अब यहां देखें ना तो अमर यहां पर दिया हुआ है, मतलब अमर का कोई रिलेशन सचिन से नहीं दिया हुआ, ना ही कपिल से, ना ही प्रभात का इन दोनों से कोई रिलेशन दिया हुआ है। तो इसलिए अब इनके नाम कहीं नहीं लिखेंगे, पहले इनको समझेंगे। अमर प्रभात से लंबा है, अमर जो है प्रभात से लंबा है, लेकिन कपिल जितना लंबा नहीं है। अमर प्रभात से लंबा तो है लेकिन कपिल जितना लंबा नहीं है, तो कपिल जो है अमर से लंबा है। तो अमर की जो हाइट आएगी कपिल के नीचे आएगी और प्रभात तो उससे भी छोटा है, तो यहाँ प्रभात लिख लेंगे। अब हमने सबके बीच में थोड़ी थोड़ी जगह छोड़ दी है। प्रबोध सचिन से लंबा है। अब हमारे पास प्रबोध जो है वो सचिन से लंबा है, तो सचिन यहां पर है तो प्रबोध तो इसके भी ऊपर आएगा। प्रबोध सचिन से लंबा है, तो इनमें सबसे छोटा कौन है? तो सबसे छोटा तो फिर प्रभात हुआ, सबसे लंबा पूछता तो प्रबोध हुआ। अभी इसमें कोई भी ऐसी सिचुएशन नहीं है जिसे आप एक्सप्लेन नहीं कर सकते। इसमें ऐसी सिचुएशंस भी होती है जिसे आप एक्सप्लेन नहीं कर सकते। अगर उसने कहा होता प्रबोध कपिल से लंबा है, प्रबोध कपिल से लंबा है, बस इतना अगर बोला होता तो अब हमें ये नहीं समझ में आता कि उसको यहाँ बैठाना है कि यहाँ बैठाना है, क्योंकि उसने कहा प्रबोध सचिन से लंबा है तो हम एग्जैक्टली इसको इसके ऊपर बैठा पाए, लेकिन अगर वो कहता कपिल से लंबा है तो आप उसको एडजस्ट नहीं कर पाते वो, क्योंकि यहाँ भी हो सकता था, वो यहाँ भी हो सकता था। तो वैसी जब कंडीशन होती है तो उस कंडीशन में आपसे अगर पूछता कि सबसे लंबा कौन है, तब आप बोलते कि ज्ञात नहीं किया जा सकता। वैसी कंडीशन में आंसर्स नहीं निकाल पाते हैं। बट जो आपको क्वेश्चन दिया है, जो कंडीशंस दी है, उनको ऐसे सोल्व किया जाता है। तो आपका जो आंसर है वो है प्रभात। आज का ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा है कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, और जिनको जो भी डाउट है वो कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें, ताकि हम उस क्वेश्चन को अगली वीडियो में इंक्लूड कर सकें।
जिन्होंने चैनल मेरा अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ कर लीजिए। ऐसे बढ़िया वीडियो पाने के लिए जब भी चैनल को सब्सक्राइब करें तो बेल आइकन जरूर प्रेस कर देना ताकि आपको हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए तुरंत जैसे मैं वीडियो डालूं और आप कोई भी क्लास मिस ना करें। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में न्यू ट्रिक्स एंड क्वेश्चंस के साथ। Thank you. मॉर्निंग में हमने एक बैच चलाया है जिसमें हम स्टार्टिंग से, बिल्कुल स्टार्टिंग से अपना नया बैच स्टार्ट किया है, जिसमें हमने प्रॉपर बिल्कुल बेसिक से मैथ स्टार्ट किया है। तो वो आपको मॉर्निंग में 9 बजे डेली उसकी वीडियो मिलेगी, उसको मिस ना करें अगर आप लोगों को मैथ्स में प्रॉब्लम है तो। Thank you.